ए प्रोग्रम प्राइमेश्य टीवी दी प्रापटी है इस दे कंटेंट नू आउडियो या फर वीडियो रूप विच चोड़ी करके यूट्यूब, फेस्बुक या खोर किसे माध्यम रही वर्तना कॉपीराइट कानून दी उलंगणाए अजया करनते कानूनी कारवाई कीती जावेगी देवी ओ अपड़े ने साड़े सारे आदे सके सोदरे ने क्योंके देश वास्ते उनना ने खुर्बानी कीती है और सारा जेड़ा देश है उनना वास्ते जड़ी जड़िया जी वारा गौंदा ये बड़ी मुहबद कर देए बड़ा मान है शहीद पाघसिंग दा सारे आसी बड़ा आद्र कर देए और शहीद पगस संग होना दे परवार विचो उना दे निजी रिष्टेदार उना दे पतीजे सरदार करन जी संग होनी जड़े के पगस संग होना दे छोटे प्राकुलतार संग होना दे स्पुत्तर ने आज साड़े नाल स्टूडिय विचे हाजरने और मेरे लिए खास तो ओरते बड़ी मानवाली गल है कि अज ओ साड़े रूबरू हो रहे ने प्राइम एशिया टीवी दे और पगसिंग होना दे नाल जड़ियां होना दे यादा होना दे पिता जी वलों दस्यां के गिंगे से अज जो प्राइम एशिया टीवी दे वेड़ सरदार किरնजीत सिंग्न होना नों खात्प होने ज़ु दिग्धा सुष्ध संथरह मैं जड़ियां जिसकर कीता है कि पगसिंग से दोस्ती तुसी के संस्ता इर्गरねजरेशन km खी फूरू का बायान फ्राइम यह शूरू किती है यह cin webs प्ठव करा मैं के तुड़ एवしまू सावर्बा तोंहें उन्हादा बड़ा मुहबती थी oh अकीसे दर्जी को लूं आपना कोड़ता जा बड़े सौंदे सी गया ते उन्हानूं बड़े खूशी हुँदी दोस्ती हुआले देख वाले देण आला ज़्या पां गाल करिए तुसी ए जड़ा इस सिरलेख जड़ा देता है पागसिंग से दोस्ती वाड़ा है एक की तारे मनदे में जायके में तुसी संस्ता शुरू किती कि बे आज जकाल दे नौजवानें नो नाल जोड़ा जावे त पागसिंग जड़ा है अभी साड़े ली ओर राब्याव सक्षियत बनगी है कि असी उन्हों हाथ नहीं ला साकते पागसिंग तो अपना इताड़े नाल विचरदाए पागसिंग तो हड़ा दोस्त है आओ उन्हों पढ़ो उन्हों समझो ते इस करके तुसी मतलब जड़ाए अजी उदे बार थोड़े दस्वा शहीद आजम पूरे मुल्क दे नौजवाना लिए आईकॉन है गया पंजाब पर उन्हों दे जड़े लिखता हैं उन्हों दे जड़े विचार हैं और नौजवाना तक और पूरी कौम तक पहुंचन इस करके यह अपनी संस्थभ नाई फ्रेंड्स ऑफ बगत सिंग बगत सिंग से दोस्ती ता एदे विच जगा जगा पबलिक मेटिंग्स करके ड्राम जग की ती ओदे बारे नमी पीडी जागरूख होवे और असी उस मुकाम ते पहुंच सके जो वो चांदे सके और दूसरा मैं खोर स्वाल करना चाहूना है कि पाग सिंग दी विचारता रहा देंगे जुन अपा गल्लां पता कर दें कि पाग सिंग बहुत दूर अंदेशी कि अगला चाहूना के समय बदल चुके ने ते तुसी आम तरते बार ले मुलकां देविच भी पाग सिंग दी विचारता रहा दे अडिय अडिय ज़ुन दी अडिय परचार कर देव और अज दे समय देविच तुसी एथ़ों दी जड़े लोक एथ़ों दी रहरें ने तु हलात उस तरेके देा जिदा दे उनना दे जमानेज से गे तो पघद सिंग घी और ओनना दे विचारता रहा और उनना दे साथिया दे यग और आजबी पूर ऑचनी एयर ॡिज़ अजड़ी जिस मनवता संदेश वीर पेनाए थे रंदे या उना हालात देनाल दो चार नहीं है गी लेकिन तो अड़ी दिल और आत्माज भी पंजाब चौर हिंदुस्तान है गी या इस करके शेहिद आजम दे विचारता रहा सारी जगाते अज भी रेलिमेंट है और उदे उते है कि सानू कम करने दी जरूर गया ता उन्ही या सारे विचार लेई सीगे रेश्या डी रेवलूशन तो आइडरलेंड दे करांती तो फ्रांस दी रेवलूशन तो उत्हेदे इंकलाबिया नू पढ़ेया उन्ही सारी हिस्ट्री पढ़ी और तद ही उन्ही अपने विचारा बनाए तूसी एक हुने जि नखे मुडेदा रूप है और फिर वेच जड़े आज़ेकाल दे नौजवान है उन्हों इस तरीके नाल देख देया कि एता बंबा बंबा बंदूका चलाओन अवला पस्ताओल चलाओन वड़ा नौजवान सी और चाहे बारले मुल्कों एथे भी जड़ियां वड़ियां ग चार आपां मतलब मैं समझा तुसी कर रहे हो कि जड़े बेचे आपां इना नौजवाना नौ तुसी मेरे ख्याला ले ए किस तरीके ना दासरे कि पाग सिंग दी विचारता रहा ए नहीं सी जेस तरीके तुसी पाग सिंग नो समझ दे हो शेहिद आजम पगत सिंग ने आपके हाँ पे बंबा और पिस्तॉल कदी इनकलाब ने ले ओंदे इनकलाब दी तलवार विचारां दी सांते तेज होंदी सो विचार जड़े ओ तेज होने चाहिए दे या बंबा और पिस्तॉला ने कदी रिवलूशन नी आओंदी जड़ कौम खड़ी हो जन्दी है पूरी जाग जन्दी है तद इनकलाब पहुंदाया उन्ही अठीक है पे अपने टाइम चे उन्हानों दो तिन एक्शन करने पे और ओदे बिच भी उन्हानों बहुत अफसोस सी जड़ उन्ही सांडरस तो बदला ले आलाला लाज पत्रा ताद इस चैलेंज नो कबूल करके उन्ही बदला लेया लेकिन उन्हानों अफसोस रहा पे एक आदमी दा उन्हानों खून बहुना पया और लेकिन उन्हान दा करना सी पे ऐसे मौके आजान दे इतिहास जड़ आकम करना पेंदाया सर्दार करिंज जी जड़ो ना पाग सिंग दी गल चल दी एता न विचारां दा स्वालां दा कुट तो फान जड़ा भी वंदर उठ करदा है ते समा जड़ा जड़ा जी हुने एक ब्रेक लान दा हो गया उस तो बाद कुछ हूर स्वाल मेरे मांदे बेच आगे और आज ज यह ठी दिए दान रटेक दी। इस वक्फे टुबात उढ़ दाश्वागते जी और आज July about दी गाले के साधेनाल साधे इस्टूडियो देषं च आमर शहीद शहीद पग सिंग हुन Shopakata, शहीदК जोना दे हम संगरन दी इस KH कीरन जी सिंग हुनी साधे स्टूडियो देच पहज़े शिद्भी doświad्म मुंपे मु मुह में वरुक्स बादा हुआ। लेडी के सरदार पग संह इन दर बड़ी शिदत उन्सी अदे आयन करते हुआ और आम तोर्ते सादे जड़े नौजवान ने भोग शहीद पग संह उनों पर बहुत पर बारला बारला जान देने, के भी यो पस्तॉल चलाओन वाले सी कि ज़नों ने बांब सोटे आजी ते आपने तोर ते अपने ग्राउंड लैवल थे कम तब करते हैं लेकिन नौजवाना नो आपने नाल पागसंग दी अडिजी नाल जोडंतों के अस्मरत रहें बहुत मतल्ड़ थोड़े गिंटी दे वेच जड़े नौजवान यह असल माने देविच पागसंग होना दी जड़ है जी विचार समझ देने लेकिन बाकी मैं सोड़े जड़े जो परचार करदा है चाहे गार ने रहीं सो सड़े जड़े नौजवान ने उज्यादा फालो कर देने मीडिये नू तो मीडिया अपना सही रूल नहीं नभा रहा जा मदल केस तरीके नल एक्षिन लेने चाहे दे मीडिया नू जाते बंदिया नू जैसे तरह तुसी संस्ता शुरू किती है के वाद तो बाद जड़े नौजवान पीड़ी है ओन वाली पाग सेंग दे विचार नल जोड़े ते जड़ियां होर अलामताने नशे जान दूसर सो मैं माफ करना स्वाल लंबा करता लेकिन तुसी मेरी पाहम ना साम जी गए होगे बिल्कुल ठीक है जी नहीं शेहिद आजम दे बारे या जानन दी का लिया पे वह बहुत ज़्यादे फिरोशिस रीडर से गे और उन्हीं बहुत किताब आपड़ियां सेक्ड़ियां दित इतसे तक मौक्ला आया पर जेल देया अफसराने किया फ़िसरदार जी तुसी इन्हीं किताबस कारें या सिर्फ से बस elders करें ले क्योंकि सारी किताबस अग्यान देन्चनियां पें दिया से सारी इडी वाले अनूं तो सरदार फगट सिंह धने किया पर नहीं इसी गल नहीं तुसी कोई भी किताब चुको और उड़ा कोई चैप्टर खोलो तो मैं तो अन्हों दिसूंगा पर उदे विचकी लिखे आया सो उना दीस विचारता रहा तो उना दीस सोच तो सानू प्रेड़ना लेनी चाहिए दी वो बहुत पढ़नवाले सी उनी अपने विचारानों पुष्ट कीता मैं जिदन पहला दे सिया सारिया रेवलुशन बारे उनी पढ़ेया और क्योंकि तद रिश्यादी रेवलुशन बिलकुल उसे ही वेले हुई सी उस दोर्च तो उनी बहुत ओदे बारे पढ़ेया उनी बाकी जे ओथर्स अमेरिका दे सी और दूसरे सी उनानों भी पढ़ेया सो इस गल तो सानू प्रेड़ना लेनी चाहिए दी क्योंकि पढ़के ऐसी आपने विचारानों पुष्ट कर सकदें साननू तरक्षिल होना चाहिए दा उतदी हो सगदा पिजादसी अपने पढ़न दे मियारनू चाह करांगे मैं दारसल पगसेंग होना दे जडे निजी साथी रहे ने शेवकुमार जी जा राजा राम शाष्टरी उनाने पगसेंग दे नाड़ जडियां यादना सांजियां कीते हैं और फिर परवार दे वेच्च जड़ियां तोहड़ियां सांजा रहें ने ना कलना चल दी होड़ियां बच्छ मुझत लेकिन उन तक पागसेंग दे निजी यादना जड़ियां होन तक कई वार मतलब ताड़े तरो ताजा होजा दे लिए सो सार या मैं चौना की भी आजी जड़ियां यादना ने बहुत पूर्नो तुसी सादना सांजिये कर उपागसें गोना दी हैं मैंनू बहुत मौका में लिया शिवर्मा जी जैदेव कपूर दुर्गापा भी जड़े उना दे बिल्कुल अभिन साथी सी उना देनाल रहें दा बहुत समय बताउन दा उस सदा उनानो याद करते सी और पिता जी देनाल तक खर गलना होन दी हैं इसी पिता जी ने दस्या जी मैं अपनी क्लास पास हो गया वागत सिंझ जी ने उना उनुकापे मिठाई ही ले उगे थे याद एकन्दे मिठाई तरफिक्ति में ले़ आया तो शीदेया अजी मिठाई नी नहीं होगी तो मैंनी मनुनूंगह पर तुस्ही पास होएं अगली तारीख थे लेक आओ र अगली जद तारीख लगी ता कुलतार सिंग जी रसगुलियां दर डबा लेके गए ज़िए उन्हें बहुत पसंद सी और उन्हें सारे अपने साथियांच बंडे और क्या पर आज पता लगया कुलतार सिंग तुसे पास हो गए या ता वो बहुत ही खुशमिजाद से गे और जिस वेले अदालत चो जानदे सी आप पता सी उन्हें पर फैसला की होना या तो उते सर फरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजवे कातिल में है आज तराने गुँजदे सी मेरा रंग दे पसंदी चोला गुँदे सी सारे जिन्हें एक्यूज़ सी गे और अलग दा सी पे कोई जशन दा महौल है मिले दा महौल है ता इस दौर तो चल देओ उन्हें कोई वकील निसी कीता आया आप अपने अपनों डिफेंट कीता अपने आप उन्हें सारे बयान देते और वो पुलिटिकल बयान सी गे और बलकि उन्हें अदालत दे फल साथ अक्तूबर उन्यसो तीनु ता उन्हा दे साथी शिव वर्मा और जह देव कुपूर उन्हानु मेलन ले फांसी दी कोट रिच गए और उन्ही क्या पे सरदार जी तुसी इन्ही छोटी उमर चले जाओंगे तेही साल दी उमर विच की तो अड़े दिल चाह ख्याल नहीं और उन्हीं फेवर रिफरेंस दिता पी उन्नी सो पच्ची विच बबर अकालिया नू फांसी होई सी छे जनिया नू और कोई कर दे भी डर दे मारे सरकारतों उन्हा दिया लाशान लेंडी सी आए केंदे इस महाल च मैं इस जंग चाहा सी और आज फांसी दी छोटे जी कोट रीच मैंनू मुल्क दे चारो कोनेया तो उठती इनकलाब जिन्दाबाद दिनारे दी कुई चोनाई पह रही या इस तो बड़ी होर की कीमत में बल सकनी जिन्दगी दी सो उन्ही हरवेलेया इंदार कीता पेकादो अकडी नजदी कावे जदसी अपने कुर्बानी देए और इस देश दी नौजवानानों परेड़ना दे सकिये तो हड़ी पिता जी सरदार कुलतार सिंग हुने वी जेल दे वेच्चो उस विले उननों मेलन जान देशी को ना बरे भी गल्ला करना चावांगी लिकिन समा हो गया जिक चोट जे वक्फे दा इस चोट जे वक्फे तो बाद हूर गल्ला जानते हैं जी इस वक्फे तो बाद तो हडा स्वागतिया जी और आज साधे नाल स्टूडी दे वेच्च शीहदे आजम पग सिंग हुना जे पती जी सरदार किरन जी संग हुनी लिके अज़ने नाल असी पग सिंग हुना दे विचारां बारे नादे निजी जिंदगी बारे यादना बारे गलना पता का रहे हैं और जी अगली गल जान दें इस वक पे तो पहला मैं जिकर का रहा है कि जदो शीहिद पाग सिंग हुनी जेल देविच सी और फांसी दी उडिक का रहे सी थे उनना दिना देविच जदो उनना दे माता जी विद्यावती जी और किशन आँ देविच पे मैं जद भी जेल च गही हैं उनना मिलन तो उननी सदा होसला देता पे बेबेजी तुसी पूरे होसले ना रहना यह और एक दो बार वो कुछ किसी सादूने संत्ने राख दे ती पे जाके उनना दे कोल रखे हो तो उननी क्या भी आ राख दी मेनों जरूर ना उना कुल वीर नू या किसी दूजे परा नू पे ज़िए ना तुसी जे रो पे तो लोग कैन गे पे पगज़ संग दी मा रूंदी या मैं चाओना पे एक मैसेज जावे पूरे हिंदूस्तान दी कौम नू और पूरे पंज़ाब नू पे पगज़ संग दी माने हस्ते हस्ते अपने बेटे नू शहादत लेपे जया और वो सारे नू होसला दिलासा देंदे सी अखीरी मुलाकात नहीं हो सकी उना देनाल परिवार दी क्योंकि सरकार ने कुछ शर्तां लगाती हैं पर उना दे दादा दादी और सरदार अजीद सिंग और सौरण सिंग जी दी कर हो जड़ी सिगे चाचियां उने ही मिल सकती हैं लेकिन इस तो पहला जड़ी मुलाकात तिन मार्च उनिसो इकतीनू होई उस विच मेरे पिताजी भी सिगे पूरा परिवार सी ता उजद गए ता मुलाकात तो बाद पिताजी दियां खंच आंसू आ गए आ सोचके पी एस फिर मिलना नी होना बड़ी जल्दी नी चले जाना या उनना दे जान तो बाद अपना अखिरी निजी पत्र परसनल लेटर उननों नी लिखिया और उदे विचा कुछ हो इस तरीके ना सी अजीज कुलतार प्यारे कुलतार तेरी आ खंच आचसू दे के बहुत दुख होया तेरे आंसू मेरे तो बरदाश नी हुन दे होसले दे नाल रेना शिक्षा ग्रहन करना और अपनी सहत दा ख्याल रखना और फिर उनी क्या पर और क्या कहूं कुछ हुर्दू दे शेर लिखे उसे फिक्र है हर दम नया तर्जे जफा क्या है हमें ये शौक है देखें सितम की इंतहा क्या है देहर से क्यों खफा रहें चर्क क्यों गिला करें सारा जहां अदू से ही आओ मुकाबला करें जैसी सचाई दे राते हैं तो चाहे सारी दुनिया खिलाफ होगे और सामने बड़े बड़े पहाड खड़े हों आओ उना देना ल्टकरा जाएए और असानु का कारलाइना लिखिया कोई दम का महमा हूँ एले महफिल चिरागे सहरों बजा चाहता हूँ मैं कुछ शना दा महमान है कुछ मोमेंट्स दा महमान है गां और सवेरे दे उस दीवेदी तरह हैं जड़े दिन निकलूगा तो बज्जा हूगा मेरी हवा में रहेगी ख्याल की ब परेड़ना देंगे खुश्रो हैले बतन हम तो सफर करते हैं तुम्हारा भाही बगत सिंग आ उनी चिठी अखिरी उननो लिखी और इस विच उनी पूरी कौम नो और नौजवाना नो मैसेज देता पे जड़े विचा रहा उनना ते चिलन दी असली का लिया और उन्हों सी के ले जाना है शीद पाग सिंग दी जेल डायरी ते उनना दी चिठी है तो विच्वे जड़ा खाते ए मैं मी पड़े होया ऐसी बड़ा देल हल उन्हों नो मनते है जिस बाती कार देन वड़ा जड़ा जी खाते है और बाकी वड़िगयों तो वड़िगया मुश्कलना दे नाल तेएस साल दी उमर दे विचे नौजवान मुड़ा टकरा गया इतने मैं जेल दी गाल चल दी पही है और मेरे मान दे विचे ख्याल आया के बंदा दो डंग दी रोटी ना खावे ता बुरा हाल हो जन्दा है और उन्हाने जड़ों क्या के साड़े नाल जंगी के दिय नाल विहार होना जाइड़ा सानु अखबारां, किताबां और जड़ा राशन आउसान वधिया मिलना चाइड़ा है फिर उन्हाने जड़ों प्ख़ड़ताल कीती सो प्ख़ड़ताल दा जड़ा इस सारा समासी ओदे दर्मेयान था डिपीता जी जा बेबेजी विदेवात जो कुछ दास दे उन्दे सी के भी किदना दा समा सी और केस तरीके नोने लंबा जड़ा सारा संगर्श पोखड़ताल वड़ा एक सो बत्ती दिन दी उन्हीं पुखड़ताल की ती और उन्हादी कोशिश सीगी पे बाकी सारे साथी चाहे ना शामिल होन लेकिन कोई पिछे नहीं हिटे हैं उन्हीं कैसी जरूर करांगे जिदे तरेट में दिन शेहिद जितिन ना दास ने अपनी शहादत देती बंगालतों से गे और पूरा मुलक मतलब साड़े परिवार ने और पंजाब दे लोगाने तक अठे होना ही सी पूरे देश विचा मैसिज गया प्यार नाइंसाफी हिंदुस्तान दे अजादी दे लाठी है ना हो रही है उन्हानों और क्रिमिनल्स नों कोई लेवल ते रखिया गया उन्हें बहुत लंबी लड़ाई लड़ी और मैं गुजरात और तमिलाड तक गयां अंधर प्रदेश तक गयां उत्थे भी लोगाने दस्या पे उस जमाने ज़द कोई मीडिया नी सी कोई अख़वारा नी सी शेहिद आजम दा मैसेज करकर और पिंट पिंट गया और लोगाने रूटी छड़ी और एदा नतीजा होया पे उस सरकार जेदे राजविच सूरज नी कदी छुपदा सी उन्हों चुपना पया और एबी सी क्लासिस बनाईया गी या ता जद शेहिद जतिन दास दी आजमी नी रिया वो एक सोच दा ना हो गया रेवलुशन दा प्रतीग बन गया हो क्रांती दा प्रतीग बन गया सो उस जड़ी उनिया लड़ाई लड़ी और जड़ी पुखड़ताल की थी पूरे देश नो हिला के रख देता सी सो दारसल पागस्ञ दिना जड़ी इन कुर्बानीया सी गना दी फांसी सि एता अना दी कहने ना भी उता सिहर सी लिकन जड़ाई पोखड़ताल वाला पीरिड सी बहु गेंती देवेच्छ साड़े नौजवानुन नहीं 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 पता के वी उन अग उन्हादी वड़ी ने एक सो सेंती दिन दे करीब पोखड़ताल कीती सी। अगले प्रोग्राम दे वेच जड़ा तुसी कल वाला प्रोग्राम नाशर होएगा वेच दुसी उडीक रखनी हूर कलना बाता शेदे आजम पाग सिंग बारे होंगियां। अगले प्रोग्राम दे वेच जड़ा अपना तुह डेली। यडियां। यडियां। यडियां।